वैदिक कलर्स में आप सभी का स्वागत है जैसा कि आप जानते हैं कि वैदिक कलर्स हमेशा ही आपको समय समय पर वैदिक ग्यान से संपन्थित चाकारी वीडियोस के माध्यम से देता रहता है हमें कई लोगों से रिक्वरस्ट मिली थी कि काली हल्ति से संपन्थित वैदिक और जोतिशे उपाई हमें बताएं आज इसी कड़ी में बड़े ही ग्यानी जोतिशें से वादचीत कर यह उपाई आपके साथ शेयर करने जा रही है बड़े बड़े पंटितों और विद्वानों के अनुसार काली हल्ति का प्रयोग सही तरीके से करने से व्यक्ति का भाग के बदल जाता है और उसकी स्थिती में तुरत बदलावाना शुरू हो जाते हैं आईए बताते हैं घर में सुख, सम्रथी और शांती के लिए काली हल्ति का उप्योग कैसे करना चाहिए घर हमारी जीवत का अभिन अंक है और सभी कारियों का मुख्य भाग है कई बार जीवन में उतार जड़ाव के साथ ही आठिक समस्याओं का भी सामना करना पड़ता है ऐसे में घर में तनाव और चिंता के स्थिती उत्पन्न हो जाती है ऐसे में काली हल्ति बहुत ही अच्छूप उपाई के तौर पर जानी चाती है इस उपाई में काली हल्दी को लाया जाना है उसे कंकाचल से शुत्र करके हल्दी कंकू से पूजन कर धूप दीव दिखा कर चानी के सिक्के के साथ पीले कपड़ी में लपीट कर अपने घर के पूजास्थल या तिजोरी में रखने इसके तुरंत प्रभाव होनी शुरू हो जाते हैं और घर में आर्थिक समस्याएं धीरे-धीरे दूर होने लग जाती है इस प्रयूक को आप नपरात्री से दिवाली तक चीत नपरात्री, गुप्त नपरात्री और गुरु पुष्य नक्षत्र को भी कर सकते हैं आए जानते हैं व्यापसाय में यह किस तरीके से हमारे लिए फायदे मंद साबित होती है व्यापसाय में तरह तरह की आर्थिक, राजनितिक, प्रशास्निक या अन्य समस्याएं निरम तर आती रहती है अगर ऐसा है तो काली हल्ती आपके लिए बहुत ही लाप दायक सिर्थ होती है अगर इस तरह की समस्याएं हैं तो आपको गंगाचन से काली हल्ती की गठान को शित्थ करके हल्ती कंकू से पूजन कर, धूप धीब दिखा कर, पीले रंग के कपड़ी में लपेट कर, बांध ले बन के साथ एक या ग्यारह गौमती चक्र, एक या ग्यारह दिन दायक कौडियों के साथ, एक चान्दी के सिक्के 11, 21 या 108 बार ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमहा का जब करें और अपने व्यवसाय, व्यापसाईक प्रतिस्थान में आप शुक्ल पक्ष के प्रत्थम गुरुवार को पूजा के स्थान पर स्थापित करें ऐसा करने पर माना गया है कि व्यापसाय में गती आजाती है, धन रुकने लग जाता है और व्यापसाय और जीवन को नई उचाया मिलने लगती है अगर आपका व्यापसाय फैक्टरी से जुड़ा हुआ है या फिर कोई दुकान है जहां पर रुकावट्य आती है तो आप काली हल्दी को पीस कर केसर और गंगा जल मिलाकर बुद्वार के दिल कारे करने वाले स्थान, मशीन या फैक्टरी की मशीन पर उसका स्वास्थिक बनाते या तिलक लगाते हैं तो कारेस्थल पर आने वाली बाथाएं भी तुरंत दूर होना शुरू हो जाती है अगर आप किसी जरूरी बिजनस मीटिंग के लिए जा रही है तो आप काली हल्दी को पीस कर उसमें जाहे तो कंको मिलाकर अपने माथे पर तिलक लगाकर उस मीटिंग से मन बाच्छित पल पा सकते हैं आई जानते हैं कि अगर आपके यहां पर कोई बीमार व्यक्ति है तो फिर काली हल्दी से कैसे स्वास्थ लाभ मिल सकता है हम अपने जीवन में हमेशा निरोगी रहना चाहते हैं अगर परिबार में कोई हमेशा बीमार रहता है त उसमें गीली चने की दाल के साथ गुर्द और थोड़ी पिसी काली हल्दी को तपा कर रोगी व्यक्ति के ऊपर साथ बार उतार कर उसे किसी गाय को खिला दे उस उपाय को आप लगातार तीन गुरुवार तक करते रहें ऐसा करने से आपका स्वास्त बहतर हो जाएगा और आपका मन काल में पहले से भी ज्यादा लगने लगेगा कई बार कुछ लोग मिर्गी या पागलपन से बहुत ज्यादा परेशार रहते हैं ऐसे में किसी अच्छे मुहूर्थ में काली हल्दी को कटोरी में रखकर लोबां की धूप दिखा कर शिद्ध करें ततपशात एक चुकडे में छेद कर धागे में डालकर माला बनाकर उसकी गले में पहना दे और नियमित रूप से कटोरी की थोड़ी सी हल्दी का चून ताजे पानी से सेवन कराते रहें इससे बहुत जल्दी आराम मिलने लगता है आए जानते हैं अपने जीवन में नकारात्मक शक्तिय की कोशिश में रहते हैं इसका सबसे अचूब समाधान काली हल्दी है नकारात्मक शक्तियों से बचा भी काली हल्दी की सबसे बड़ी विशेशताओं में से एक है अगर घर में इन नकारात्मक शक्तियों से आप परेशान है तो काली हल्दी के 7, 9 या 11 दाने बनाए और नह जल से शित्थ कर धूप, गूगल और लोबान में धूप देकर शित्थ करे और धारण करने माना चाता है कि काली हलती की इसमाला को करे या भुजा में धारण करने से नकारात्मक शक्तियां, फीढ़ा, आदी से व्यक्ति सुरक्षित रहता है काली चीजों का उपयोग, बुरी नजर से बचाने वह किसी ने आपके उपर तांत्रिक प्रयोग जैसे टोने टोटके बगरा किये हैं तो उससे बचने के लिए किया जाता है अधितर देखा जाता है कि छोटे बच्चे जो कि बहुत मासूम होते हैं और बहुत ही खूपसूरा दिखते हैं उनको बहुत जलती नजर लग जाती है नजर से बच्चे ही नहीं, बड़े भी अज्छूते नहीं रहते हैं कई बार बढ़े व्यक्तियों को भी उनकी खूपियों या सफलताओं के चलते नजर लग जाती है ऐसे में यदि किसी व्यक्ति या बच्चे को नजर लग गई है तो काले कपड़े में हल्दी को बांध कर साथ बार उपर से उतार कर बहते हुए जल में प्रभाहित करने अगर किसी की जन्म कुंडली में मंगल और शनी की तश Walmart है तो काली हल्दी का प्रयोग जाने मंगल और शनी की बाधाएं जीवन में दूर करने के लिए भी काली हल्थी का उपयोग किया जाता है काली हल्थी का प्रयोग मंगल और शनी ग्रह के नकरात्मक प्रभावों को दूर करता है किसी की जन्म पत्रिका में मंगल और शनी पेढ़ित है तो वह जातक यह उपाय करे शुकल पक्ष के प्रथम गुरुवार से नियमित रूप से काली हल्दी पीस कर तिलक लगाने से ये दोनों ग्रह शुक फल देने लगेंगे कई बार देखा जाता है कि कुछ लोगों को बार बार चोट लग रही है या एकसिडेंट हो रही है ऐसे में शनी का प्रकोप माना जाता है इसे शांत करने के लिए काली हल्दी की तीन या पांच गठान को लेकर व्यक्ति के सिर्पर से साथ बार घुमा कर किसी नदी में बहते पानी में प्रवाहित करने से तुरंत बचाव शुरू हो जाते हैं कई बार बैवाहित संपत्धों में तनाव का माहल रहता है वपति पत्नी के बीच में हमेशा जगड़े होते रहते हैं ऐसे में भी काली हल्दी घर का माहल सत्भाव पूर्ण बनाने में सहायक होती है आप अपनी जन्म कुंडली में मंगल या शनी के दोश का निवारण काली हल्दी के पौधे की रोज पूजा करके भी निश्यत रूप से कर सकते हैं इस तरह कई तरह की समस्याओं में आप काली हल्थी का उप्योग कर उन समस्याओं का सफलता पूर्वक समाधान कर सकते हैं ऐसे ही मुल्ली बात, ग्याद और जानकारी वाले वीडियोज को देखने के लिए आप हमारे बैतिक कलर्स चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वारे बहु मुल्ली वीडियो से आपको निरंदर अधुत जानकारियां बग्यान मिलता रहें धन्यवाद